हेलो फ्रेंड्स, कैसे हो आप सब? आज फ्रेंड्स मैं आपके साथ शेयर करने जा रही हूँ कि बेडरूम में अपनाएँ ये vastu tips, दांपत्य जीवन बना रहेगा प्यार। पर इससे पहले फ्रेंड्स मेरी आपसे रिक्वेस्ट है कि आप प्लीज़ मेरे चैनल को सब्सक्राइब करना ना भूलें। बेडरूम हमारे घर का सबसे महत्वपूर्ण हिस्सा होता है, क्योंकि यहीं हम आराम करते हैं और अपने जीवन से जुड़े निजी अनुभव शेयर करते हैं। हमारे जीवन का बहुत बड़ा समय बेडरूम में ही सोते हुए गुजरता है। कई बार बेडरूम या पलंग के वास्तु विपरीत होने के कारण इसका असर हमारी कार्यक्षमता और लव लाइफ पर भी पड़ता है। यदि वास्तु के अनुसार बेडरूम में कुछ खास चीज़ें रखी जाए तो ये कुछ खास टिप्स अपनाए जाएँ तो पति पत्नी के बीच विवाद होने की संभावनाएँ बहुत कम हो जाती हैं और रोमांस लंबे समय तक बना रहता है। ये vastu tips कुछ इस प्रकार हैं फ्रेंड्स। बेडरूम में खिड़की अवश्य होनी चाहिए। सुबह की किरणें बेडरूम में प्रवेश करने से स्वास्थ्य बेहतर रहता है। कभी भी मुख्य द्वार की ओर पैर करके ना सोएँ। पलंग के संपूर्ण दर्पण नहीं होना चाहिए। ऐसा करने से आप सदैव व्याकुल व परेशान रहेंगे। पति पत्नी के प्रतीक के रूप में बेडरूम में दो सुंदर सजावटी गमले रखें। इनसे आपका वैवाहिक जीवन सुखमय होगा और यदि आपकी आर्थिक स्थिति ठीक नहीं है और इसी वजह से दाम्पत्य जीवन सुखमय नहीं है तो सुंदर से बाउल में पवित्र क्रिस्टल को चावल के दानों के साथ रखें। पति पत्नी के बीच प्रेम बढ़ाने के लिए बेडरूम के दक्षिण पश्चिम भाग में या कांच या सिरेमिक पॉट के छोटे छोटे पत्थर या क्रिस्टल्स डालकर लाल रंग की दो मोमबत्तियाँ जलाएँ। इससे पॉजिटिव एनर्जी फैलेगी और आपकी जोड़ी सलामत रहेगी। बेडरूम में पलंग सदैव दक्षिण दिशा में रखना चाहिए तथा सोते समय सिर उत्तर दिशा की ओर होना चाहिए। यदि ऐसा नहीं कर सकते तो पश्चिम दिशा में पलंग रखा जा सकता है। इस स्थिति में सोते समय मुख पूर्व की ओर व सिरहाना पश्चिम की ओर रहना चाहिए। वास्तुशास्त्र के अनुसार पूर्व की ओर तथा दक्षिण की ओर मुख करके सोना सुखदायक होता है। उत्तर की ओर मुख करके नहीं सोना चाहिए। उत्तर की ओर मुख करके सोने से नींद नहीं आती है और आती है तो बुरे सपने आते हैं। घर का मुख्य बेडरूम सदैव पश्चिम दक्षिण कोण में बनाना चाहिए। मुख्य बेडरूम वो होता है जिसमें गृहस्वामी सोता है। बेडरूम सजाकर रखें, वहाँ कबाड़ा ना जमा होने दें। ध्यान रखें कि वहाँ साइड टेबल पर कोई भी वस्तु धूल भरी, बेतबरी और बिखरी हुई ना हो। प्यार बढ़ाने के लिए सिरेमिक की बनी हुई विंड चाइम्स का प्रयोग करें।
लव बर्ड, मैंडरिन डक जैसे पक्षी प्रेम के प्रतीक है। इनकी छोटी मूर्तियों का जोड़ा अपने बेडरूम में रखें, इनसे दाम्पत्य जीवन खुशहाल बना रहेगा। बेडरूम में इस बात का विशेष ध्यान रखें कि वहाँ पानी की तस्वीर वाली पेंटिंग हरगिज ना लगाएँ। इसके स्थान पर रोमांटिक कलाकृति जैसे युगल पक्षी की तस्वीर लगा सकते हैं। ये तस्वीर आपकी लाइफ को रोमांस से भर देगी। बेडरूम में ड्रेसिंग टेबल कभी भी खिड़की के सामने ना रखें, क्योंकि खिड़की से आने वाला प्रकाश परिवर्तित होकर परेशानी उत्पन्न करेगा। पलंग के सामने खिड़की ना होकर ठोस दीवार होना चाहिए। बेडरूम में फर्नीचर धनुषाकार, अर्ध चंद्राकार या वृत्ताकार नहीं होने चाहिए। इससे घर के सदस्यों का स्वास्थ्य बिगड़ सकता है। पति पत्नी के बीच रोमांस बने रहने के लिए आपको फ्रेंड्स बेडरूम में दक्षिण पश्चिम दिशा में दिल की आकृति का रोज क्वाइट्स रखें। आदर्शवादी चित्र आत्मबल को बढ़ाते हैं और दाम्पत्य जीवन को आनंदमय व विश्वस्त बना रहता है, इसलिए बेडरूम में राधा कृष्ण की तस्वीर लगाएँ तो बेहतर रहेगा। बेडरूम में पलंग इस प्रकार रखें कि वे दरवाजे के पास ना हो। ऐसा होने से मन में अशांति और व्याकुलता बनी रहती है। शयन कक्ष में पलंग के दाईं ओर छोटी टेबल आवश्यक वस्तु रखने के लिए रख सकते हैं। शयन कक्ष में प्रकाश व्यवस्था ऐसी हो कि पलंग पर सीधा प्रकाश नहीं पड़े। प्रकाश सदैव पीछे या बाईं की ओर होना चाहिए। पलंग के सामने की दीवार पर प्रेरक व रमणीय चित्र लगाने चाहिए। Thank you friends, अगर आपको मेरी वीडियो पसंद आई हो तो प्लीज़ लाइक करिए, शेयर करिए, सब्सक्राइब करिए और सब्सक्राइब के साइड में नोटिफिकेशन बेल आइकन है उस पर क्लिक करना ना भूलिए। अगर आपको कोई समस्या है तो आप मुझे कमेंट बॉक्स में नीचे कमेंट कर सकते हैं। आपकी समस्या हमारा समाधान। मैं आऊँगी हर रोज़ एक नई वीडियो के साथ। तो मिलते हैं फ्रेंड नेक्स्ट वीडियो में। जब तक के लिए हेल्थी रहें, फिट रहें, खुश रहें। Bye bye.